स्वागत है आपका dream eleven best playing eleven team के अंदर। यहाँ पर हम बात करने वाले इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले ओडीआई मैच के बारे में। टी ट्वेंटी सीरीज़ खत्म हो चुकी है न्यूजीलैंड और इंडिया के बीच। काफ़ी जो प्लेयर है वो टी ट्वेंटी वाले प्लेयर ही अभी यहाँ पर जो है फिर से ओडीआई मैच में खेलने वाले हैं। तो यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है भारतीय प्लेयर्स का बेहतरीन रहा है, क्योंकि सीरीज़ जीती है भारतीय प्लेयर ने यहाँ पर टीम ने। तो यहाँ पर जो है भारत की परफॉर्मेंस बेहतर रही है। बारिश यहाँ पर ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर एक मैच ड्रॉ हो गया था और सेकंड मैच भारत ने 65 रन से जीते थे हार्दिक पांड्या की कप्तानी में। लेकिन हार्दिक पांड्या फिलहाल यहाँ पर नहीं है। भारतीय टीम की कप्तानी करने वाले शिखर धवन और यहाँ पर हम बात करने वाले कि जो थर्ड मैच था वो आधा ही खेला जा सका और ड्रॉ हो गया। भारत ने एक जीरो से टी ट्वेंटी सीरीज यहाँ पर जीती थी। भारत के बेहतरीन बॉलिंग रही थी थर्ड मैच के अंदर। सूर्य कुमार यादव ने बेहतरीन 111 रन की पारी खेली थी सेकंड मैच के अंदर। तो यहाँ पर जो भारत की परफॉर्मेंस है प्लेयर की वो यहाँ पर बेहतरीन रही है। तो उस हिसाब से हम बात करने वाले ओडीआई के अंदर भारत की परफॉर्मेंस कैसी रहने वाली है प्लेयर की और न्यूजीलैंड के प्लेयर यहाँ पर कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। केन विलियमसन की कप्तानी में यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम उतरने वाली है ओडीआई सीरीज के अंदर। तीन मैचों की सीरीज है। पहला मैच पच्चीस तारीख को खेला जाएगा, सुबह सात बजे मैच स्टार्ट होने वाला है। जो कि यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात करें, यहाँ का जो पिच है ईडन पार्क ऑकलैंड के अंदर स्थित है, जो कि यहाँ पर न्यूजीलैंड के जो पिच है अधिकतर पिच बैटिंग पिच माने जाते हैं यहाँ पर, क्योंकि बैटिंग बेहतरीन होती है न्यूजीलैंड के पिचों में। तो बॉलिंग को कम सपोर्टिंग मिलती है, फास्ट बॉलर को यहाँ पर सपोर्ट मिल सकता है। तो यहाँ पर बात करने वाले, एनालिसिस करने वाले पिच के बारे में कि मौसम कैसा रहने वाला है, सब कुछ यहाँ पर हम जो है डिस्कस करने वाले। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पिच की बात करें तो ईडन पार्क ऑकलैंड के अंदर मैच होगा। बरसात आने की संभावना पूरी पूरी है, क्योंकि यहाँ पर जो है बारिश हो सकती है। पिछले दो तीन मैचों में भी बारिश हुई थी। न्यूजीलैंड में ज़्यादातर जो मैच है वो बारिश के कारण धुल जाते हैं या मैच होते ही नहीं है या आधे मैच हो जाते हैं। डकवर्थ लुईस नियम का यूज करना पड़ता है। तो उस हिसाब से आपको यहाँ पर टीम क्रिएट करनी है। पहले जो प्राथमिकता देनी है, मौसम का हाल देखकर ही आपको यहाँ पर टीम ने। ओडीआई की बात करें तो यहाँ पर टॉस इंपॉर्टेंट रहने वाला है। पहली बात करें यहाँ पर टॉस बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि जो टीम टॉस जीतेगी वो पहले यहाँ पर बैटिंग करना चाहेगी, क्योंकि बैटिंग करने वाली टीम यहाँ पर अधिकतर मैच जीत जाती है। बॉलिंग यहाँ पर फास्ट बॉलर को फ़ायदा मिल सकता है, उछाल भरी पिच है। बाउंड्री की बात करें तो यहाँ पर जो है इस ईडन पार्क स्टेडियम की बाउंड्री बेहद छोटी है। स्टेडियम बहुत बड़ा है, बहुत पुराना स्टेडियम है, बहुत ज़्यादा मैचेस यहाँ पर हो चुके हैं, लेकिन यहाँ की जो चौका चौके की बारिश हो सकती है, क्योंकि बाउंड्री यहाँ पर बेहद छोटी मानी जाती है। बॉलर को यहाँ पर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। सेवेंटी नाइन ओडीआई मैच अभी तक हुए हैं यहाँ पर। फर्स्ट बैटिंग करने वाले ने तीस मैच जीते हैं, फर्स्ट बॉलिंग करने वाले ने चौवालीस मैच अभी तक जीते हैं। फर्स्ट बैटिंग की जो फर्स्ट इनिंग्स की जो एवरेज है वो 220 के आसपास है और एवरेज जो यहाँ का है वो भी 220 रन के आसपास है, लेकिन यहाँ पर रनों की बरसात हो सकती है। इंडियन टीम यहाँ पर बेहतर परफॉर्मेंस कर सकती है। सेकंड बैटिंग की बात करें एवरेज की, एक सौ पचानवे का एवरेज है। हाई स्कोर की बात करें तो 340 का हाई स्कोर है, पाँच विकेट खोकर अड़तालीस पॉइंट चार ओवर के अंदर चेस किया था यहाँ पर। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था। लो की बात करें यहाँ पर लो स्कोर की तो तिहत्तर का लो स्कोर है, दस विकेट गए थे छब्बीस पॉइंट तीन ओवर में न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच मैच हुआ था। हाई स्कोर चेस की बात करें तो तीन सौ चालीस का जो चेस है, हाई स्कोर चेस हुआ था यहाँ पर न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच मैच में अट्ठाईस पॉइंट चार ओवरों के अंदर। लो स्कोर डिफेंस की बात करें यहाँ पर एक सौ तिरपन का स्कोर यहाँ पर डिफेंड हुआ था, यहाँ पर जो है अपने सुरक्षित स्कोर यहाँ पर रहा था एक सौ तिरपन का, दस विकेट खोए थे। उनचालीस पॉइंट पाँच ओवर के अंदर न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच मैच हुआ था, तो इस मैच में बेहतरीन यहाँ पर जीत मिली थी। तो यहाँ पर हम पिच की बात करें तो यहाँ पर जो है बारिश हो सकती है पूरी पूरी। प्लेयर्स की बात करें यहाँ पर न्यूजीलैंड और इंडिया के जो बेहतरीन प्लेयर्स हैं, जिन्होंने अभी टी ट्वेंटी में भी बेहतरीन फॉर्म दिखाई थी और यहाँ पर इस मैच में भी बेहतरीन फॉर्म दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो संजू सैमसन को लेना होगा, क्योंकि पिछले जो मैच हुए थे टी ट्वेंटी में संजू सैमसन को बिल्कुल भी नहीं खिलाया गया था, ऋषभ पंत को खिलाया गया था, लेकिन ऋषभ पंत की जो बैटिंग बेहद ख़राब रही थी T twenty world cup, Asia cup और न्यूजीलैंड सीरीज़ के अंदर भी, तो यहाँ पर फिलहाल इसे ड्रॉप करना ही बेहतर होगा। कॉनवे ने बेहतर किया था, कॉनवे ने बेहतरीन यहाँ पर जो है अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था इस पूरी सीरीज़ के अंदर और वर्ल्ड कप में भी बेहतरीन रहा। शिखर धवन को आप ले सकते हैं, लेकिन शिखर धवन ने, ने बहुत दिनों से यहाँ पर कुछ मैच नहीं खेले, तो यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस पर आप संशय होता है कि कैसा खेलेंगे या अच्छा खेल पाते हैं, लेकिन इतना अच्छा खास नहीं खेल पाते, ओपन करते हैं भारतीय टीम के लिए। इस लिहाज से हमें इन लोगों को लेना होगा, क्योंकि बरसात हो जाती है तो इनकी बैटिंग यहाँ पर कंफर्म हो जाती है, क्योंकि डकवर्थ लुइस लियम लगता है तो शिखर धवन यहाँ पर आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। सूर्य कुमार यादव कैप्टन के दावेदार है, केन विलियमसन जो कि टी ट्वेंटी हुआ था सेकंड टी ट्वेंटी, उसमें एकमात्र बल्लेबाज थे जिन्होंने रन बनाए थे। यहाँ पर फिलिप्स की बात करें तो थर्ड टी ट्वेंटी के अंदर फिलिप्स ने रन बनाए थे, बेहतरीन फॉर्म दिखाई थी, चौपन पचपन के आसपास के रन बनाए थे। श्रेयस अय्यर को आप ले सकते हैं, लेकिन इतना खास तो नहीं कर पाए थे टी ट्वेंटी में, लेकिन आपको यहाँ पर लेना होगा क्योंकि बेहतरीन हो सकते हैं। यहाँ पर हम बात करें तो दीपक हुड्डा ने भी बेहतर किया था, लेकिन यहाँ पर दीपक हुड्डा को फिलहाल आप ऑलराउंडर सेक्शन के लिए ड्रॉप कर दे। यहाँ पर शार्दुल ठाकुर ने बेहतर किया था। सेंटनर को आप फिलहाल यहाँ पर ले न्यूजीलैंड की तरफ से, क्योंकि सेंटनर आपके लिए बेहतर फॉर्म में है और बेहतर कर सकते हैं। यजुवेंद्र चहल टिम साउथी को आप ले, न्यूजीलैंड की तरफ से विकेट लिए थे। यहाँ पर सिंह को, अर्शदीप सिंह को आपको लेना होगा, क्योंकि अर्शदीप सिंह ने बात करते तो यहाँ पर अर्शदीप सिंह ने जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसके अंदर बेहतरीन फॉर्म दिखाई थी। और यहाँ पर आप जो है यजुवेंद्र चहल को ले सकते हैं, लेकिन उछाल यहाँ पर जो पिच की बात करें तो यहाँ पर स्पिन बॉलर को आपको यहाँ पर ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यजुवेंद्र चहल की बॉल इतनी फास्ट नहीं जाती है। तो यहाँ पर फिलहाल फर्गूसन को आप ले लीजिए इंग्लैंड की तरफ से, न्यूजीलैंड की तरफ से जो फर्गूसन है वो आपके लिए बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि उनकी जो है होम ग्राउंड पिच है, तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात करते हैं आप सूर्य कुमार यादव को कैप्टन बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि एक टीम में आप बना लीजिए, लेकिन यहाँ पर 27 परसेंट लोगों ने इन्हें जो है सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर आपके लिए अच्छा नहीं होने वाला है क्योंकि यदि आप बना भी लेते तो आपको यहाँ पर कुछ ज़्यादा फ़ायदा मिलने की संभावना बहुत कम हो जाती है। यहाँ पर आप कॉनवे को बना सकते हैं वाइस कैप्टन या कैप्टन के लिए बेहतर है। फिलिप्स को बना लीजिए आप, फिलिप्स ने पिछले मैच में बेहतर किया था तो आप फिलिप्स को कैप्टन बना सकते हैं। शिखर धवन या संजू सैमसंग को वाइस कैप्टन के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि संजू सैमसंग इस मैच में खेलने की संभावना पूरी पूरी है तो संजू सैमसंग आपको लिए बेहतर हो सकता है। और संजू सैमसंग यदि खेलते हैं तो आप इसे ज़रूर के वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाइए क्योंकि यहाँ पर बाउंड्री छोटी है और चौके छक्के बेहतरीन तरीके से लगाते हैं संजू सैमसंग। तो ये टीम आपके सामने है। दो यहाँ पर हमने विकेट कीपर लिया है, पाँच बैट्समैन के साथ एक ऑलराउंडर सेलेक्ट और तीन बॉलिंग सेक्शन लिया है क्योंकि पिच छोटी होने के कारण हमने ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन यहाँ पर सेलेक्ट किया ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आपके स्कोर हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके, पॉइंट यहाँ पर हो सके। तो ये टीम फिलहाल फाइनल टीम है। टॉस होने के बाद, लाइनअप आने के बाद पता लगने वाला है कौन सा प्लेयर खेलता है कौन सा नहीं। धन्यवाद दोस्तों।